राजस्तान में सडक हाथ से लगतार लोगों की जान ले रहे हैं इसी कड़ी में दो अलग-अलग दुरगटनाओं में पांच लोगों ने अपनी जान गवा दी बुंदी जिले के चतरगंज बाई पास पर अन्यंतरित होकर एक ट्रेलर ने बाईक सवार तीन लोगों को कुचल दिया इस हादसे में एक महिला से तीन लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौथ हो गई जानकर एक अनुसार यह बाईक सवार बुंदी से आ रहे थे तीनों बाईक सवार जैसे ही चतरगंज पहुँचे एक अन्यंतरित प्रेलर ने तीनों को टकर बार दी टकर लगते ही बाईक सवारों की मौके पर ही मौथ हो गई हिंडोली पुलिस ने तीनों के परीजनों को सूचना दे दी है हादसे के बाद ट्रेलर चालक मोके से फरार हो गया और सडक पर जाम के हालाग बन गए उधर भीलवाड़ा के पास गुलाब पुरा में एक कंटेनर और मिनी ट्रक की टकर में दो लोगों की मौत हो गई वहीं इस हादसे में 11 लोग खायल बताए गए है जिनने भीलवाड़ा के अस्पतल में भरती करवाए गया यह हादसा नैशनल हाईवे 89 पर कवल लिया वास टोल के पास हुआ जब अचानक एक मिनी ट्रक और कंटेनर की टकर हो गई मिनी ट्रक में 11 मच्छवारे सवार थे जो मुंबई जा रहे थे गंबिर घायलों में चार को एम्बूलेंस की मदद से भील वाड़ा ले जाये गया वहीं मर्तकों के शवों को गुलाब पुरा की मोर्चरी में रखवा दिया गया है मर्तकों की अभी तक शिनाक्त नहीं हो पाई है मरने वालों में एक कंटेनर चालग भी शामिल है सभी घायल दिल्ली के मुराज़ा बादनिवासी बताए जा रहे हैं